361 फीट लंबी अनुखी तिरंगा कावड ने जीत लिया सबका दिल देखे तस्वीरें हाइवे से गुजर रहे कावडियों के कारण पूरा हाइवे के सरिया रंग में रंगा हुआ नजर आने लगा है यह सिलसिला रविवार को दिन भर जारी रहा मेरट के दौरालाक शेत्र के लोग उस वक्त हैरान रह गए जब 361 फीट लंबी तिरंगा कावड उनके सामने से गुजरी इस कावड को जिसने भी देखा देखता ही रह गया लोगों ने भारत माता के जैकारों और भोलेनात की जैकार से इस अनुखी कावड का स्वागत किया जी हाँ तस्वीरों में देखिये आखिर कितनी खास थी यह तिरंगा कावड सारे काम छोड कावड देखने के लिए उमरी भीर तिरंगा कावड रविवार को दौरालाक शेत्र से गुजरने वाली 361 फीट लंबी तिरंगा कावड ने हर किसी को चौका दिया इस अनुखी कावड को देखने वाला हर शक्स जहां था वहीं रुख गया और कावड को देखकर रुमांचित होता रहा हाला कि अनेक भव्य ज्हांकिया दिन भर हाइवे की शोभा बढ़ाती रही लेकिन इस खास तिरंगा कावड ने सभी का मन मोह लिया अनुखी कावड के साथ लोगों ने ली सेलफी तिरंगा कावड के साथ सेलफी लेते लोग कई दिनों से हाइवे पर बम बम भूले और केसरिया रंगी नजर आ रहा है रात के समय बड़ी बड़ी जाक्या रंग बिरंगी लाइटों से सजी धजी चलती है तो लोगों के मन को उत्साह से भर रही है जाक्यों के साथ चल रहे बड़े बड़े डीजे लोगों को रुमान्चित कर रहे हैं इसी क्रम में जब तिरंगा कावर हाइवे से गुजरी तो इसे देखने के लिए लोगों की भीर उमर पड़ी यहां तक की लोगे सनुखी कावर के साथ सेलफी लेने से भी खुद को नहीं रोक पाए कावर को लेकर जा रही है 35 युवकों की टीम तिरंगा कावर रविवार सुबह दौराला हाइवे से गुजर रही फीट की तिरंगा कावर को देखने के लिए भारी भीर रही तरसल यह खास कावर बुलंद शहर ले जाए जा रही है बुलंद शहर के गाउं केशोपुर सठला निवासी 35 युवकों की टीम इस कावर को लेकर जा रही है पहली बार कावर ला रहे हैं टीम के सभी सदस्य